नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव की दुंदुभी अब नज़दीक सुनाई देने लगी है, यानी कि विधानसभा चुनाव बहुत नज़दीक है और चुनाव को लेकर के तमाम राजनीतिक दल और चुनाव लड़ने के इच्छुक लोगों लोगों ने, चुनाव लड़ने के इंटरेस्टेड नेताओं ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। कौन कहाँ चुनाव लड़ेगा, किसको कहाँ चुनाव लड़ाया जाएगा, इसको लेकर के तो पार्टियों में मंथन है। तो राजनीतिक दलों से जुड़े जो लोग हैं या फिर इंडिपेंडेंट तौर पर जो तैयारी कर रहे हैं, उनकी अपनी अलग नज़रें हैं कि उनके लिए कौन सा विधानसभा क्षेत्र मुफीद बैठेगा और कौन से क्षेत्र में क्या होगा। हम लगातार आपसे अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों पर चर्चा करते हैं और बताते हैं कि कौन से क्षेत्र में क्या चल रहा है। आज मैं आपके साथ चर्चा में मौजूद हूं हरियाणा की एक प्रमुख विधानसभा सीट, हरियाणा की एक ऐसी विधानसभा सीट जो कि हरियाणा की पूरी राजनीति को प्रभावित करती है। प्रभावित यूं करती है क्योंकि हरियाणा के अधिकांश कार्यालय उस विधानसभा क्षेत्र से चलते हैं। भले ही हरियाणा की राजधानी तो मिली हुई चंडीगढ़ है, संयुक्त राजधानी है जो हरियाणा पंजाब की, लेकिन हरियाणा सरकार के बड़ी संख्या में दफ्तर, अधिकारियों के ऑफिस, मंत्रियों की कोठियां ये अब panchkula में जा चुकी हैं। इस लिहाज से मैंने आपको कहा कि मैं उस विधानसभा की चर्चा करूंगा तो आप समझ रहे होंगे इस वीडियो में मैं आपके साथ पंचकुला विधानसभा को लेकर हूं। पंचकुला विधानसभा जहां से कि आजकल gian chand gupta विधायक हैं। gian chand gupta जो हरियाणा विधानसभा के Speaker हैं, 2019 से लगातार चले आ रहे हैं। gian chand gupta जो 2014 और 2019 दोनों चुनाव लगातार जीते थे। gian chand gupta को भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी तीन बार बनाया, 2009, 2014 और 2019। 2009 में तो वो चुनाव हार गए थे, तीसरे स्थान पर रहे थे, लेकिन 2014 और 2019 दोनों चुनाव वो जीत गए। हालांकि 2014 में उनकी जो जीत का मार्जिन था वो बहुत बड़ा था और जो 2019 आते आते वो घट करके बहुत कम रह गया। मैं आपको बताऊंगा कि वहां की परिस्थिति क्या है, भौगोलिक स्थिति क्या है, कौन-कौन पार्टियों के क्या-क्या कैंडिडेट हैं, कब क्या था। लेकिन आगे बढ़ने से पहले ज़रूरी है कि मैं आपको ये बताऊं कि 2009, 2014 और 2019 का वहां का पॉलिटिकल सिनेरियो आखिर था क्या। तो अगर 2009 के चुनाव की बात करते हैं तो 2009 के चुनाव में यहाँ से कांग्रेस के कैंडिडेट थे देवेंद्र बंसल। 2004 में यहाँ से कांग्रेस के विधायक बने थे chander mohan. हरियाणा सरकार के अंदर डिप्टी सीएम थे, उप मुख्यमंत्री। लेकिन chander mohan के साथ में जो एक मामला जुड़ा उसके चलते chander mohan राजनीति से पूरी तरह से, अगर आप ये कहें कि वो अस्तित्वहीन हो गए और राजनीति से उनको दूर कर दिया गया। 2005 में विधायक बनने वाले chander mohan को 2009 में कांग्रेस ने अपना कैंडिडेट नहीं बनाया, टिकट नहीं दिया।
2009 में यहाँ से कांग्रेस के कैंडिडेट हुए देवेंद्र बंसल और देवेंद्र बंसल चुनाव जीत गए। और 2009 के चुनाव में देवेंद्र बंसल के सामने इंडियन नेशनल लोकदल के कैंडिडेट थे योगराज सिंह, क्रिकेटर युवराज सिंह के पिता योगराज सिंह, सिने अभिनेता, और उनके साथ भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट थे Gian chand gupta. देवेंद्र बंसल चुनाव जीते थे, योगराज दूसरे स्थान पर रहे थे उस चुनाव में इनेलो के कैंडिडेट, और जो भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट थे gian chand gupta वो तीसरे स्थान पर आ गए थे। उसके बाद 2014 का चुनाव आया। 2014 के चुनाव में मोदी लहर चल पड़ी, एक बार मोदी का लहर थी। हरियाणा के अंदर पहली बार भारतीय जनता पार्टी अपने दम पे दमादम थी। भारतीय जनता पार्टी ने 2014 में भी अपना कैंडिडेट जो बनाया वो gian chand gupta को ही बनाया, और gian chand gupta के सामने इंडियन नेशनल लोकदल ने अपना कैंडिडेट बनाया कुलभूषण गोयल को, जो आजकल मेयर हैं और आजकल वो भारतीय जनता पार्टी में ही हैं। और कांग्रेस के कैंडिडेट यहाँ पर फिर से देवेंद्र बंसल हुए 2014 के चुनाव में भी, यानी कि 2009 के जो विधायक थे उनको 2014 में टिकट मिला। 2014 का जो चुनाव परिणाम रहा उसके अंदर gian chand gupta चुनाव जीते, और gian chand gupta चुनाव जीते, उनको वोट मिले लगभग 70,000 से भी ज़्यादा। उनके मुकाबले बीजेपी के जो कैंडिडेट gian chand gupta चुनाव जीते, उनके सामने जो दूसरे नंबर पर कैंडिडेट आए वो थे कुलभूषण गोयल, और कुलभूषण गोयल को वोट मिले लगभग 25,000 इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर ये मैदान में थे। तीसरे स्थान पर आ गए यहाँ पर कांग्रेस के कैंडिडेट देवेंद्र बंसल, जो विधायक थे उससे पहले, यानी कि लगभग 45,000 वोट का मार्जिन रहा। 45,000 वोट के बड़े मार्जिन से चुनाव जीते gian chand gupta. चुनाव आया 2019 का। 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर से gian chand gupta को अपना कैंडिडेट बनाया, और gian chand gupta के सामने अब यहां पर कांग्रेस से एंट्री हो गई chander mohan bishnoi की। और इंडियन नेशनल लोकदल इस चुनाव आते आते, यानी कि 2019 का जो चुनाव था, इंडियन नेशनल लोकदल दो हिस्सों में बट गई, एक इनेलो और एक जननायक जनता पार्टी। तो इनेलो और जजपा यहाँ पर दोनों का कोई खास वजूद नहीं रहा। चुनाव जीते यहाँ पर gian chand gupta, उनको वोट मिले लगभग 61,000, और चुनाव हारे यहाँ पर chander mohan, उनको वोट मिले लगभग 55,000। यानी कि जो 45,000 वोटों से चुनाव जीते थे 2014 में gian chand gupta, वो 2019 आते आते उनका जो मार्जिन था वो घट करके 6-7 हजार तक आ गया। आपको बताता चलूं कि जो पंचकुला विधानसभा सीट है, अगर आप इसे ये कहें कि ये पंजाबी बाहुल्य विधानसभा सीट है, 2019 के चुनाव में यहाँ पर दो लाख दस हजार मतदाता थे लगभग, और जो 2024 का लोकसभा चुनाव हाल ही में हुआ तो उस चुनाव में लगभग दो लाख बाईस हजार वोटर थे, बारह हजार मतदाता बढ़ गए 2019 से और 24 के बीच में। अगर आप इनको बांटें तो मोटा मोटी लें तो पंजाबी समुदाय समाज की वोट यहाँ पर लगभग इकतालीस हजार हैं। उसके बाद में अगर देखें तो अग्रवाल समाज की वोट लगभग यहाँ पर छत्तीस हजार हैं, ब्राह्मण समाज की वोट लगभग यहाँ पर उन्नीस हजार हैं। आगे चलें तो फिर यहाँ पर दलित मतदाताओं की संख्या लगभग बाईस हजार है, इतने ही लगभग बीसी मतदाता हैं बैकवर्ड। यहाँ पर लगभग गुजर, राजपूत और जाट दोनों, ये तीनों जो गुजर, राजपूत और जाट तीनों जो हैं, इनका जो लगभग आठ से आठ, साढ़े आठ हज़ार के आसपास तीनों के अलग अलग वोट हैं। यानी कि आठ, साढ़े आठ हज़ार गुजर, आठ, साढ़े आठ हज़ार जाट और आठ, साढ़े आठ हज़ार के आसपास राजपूत। सैनी मतदाता भी हैं लगभग छः हज़ार के आसपास। तो यानी कि जो प्रमुख रूप से ये मतदाता हैं, कुछ मुस्लिम मतदाता भी हैं। panchkula के अंदर पंजाबी मतदाताओं की संख्या सबसे ज़्यादा है और उसके बाद जो मैंने आपको हिसाब से बताया कि किसकी कितनी वोट आती हैं। 2009, 14 और 19 जो विधायक बने मैंने आपको वो भी बताया। अब तैयारी 2024 की है कि 2024 में क्या हो सकता है। अभी 2024 का हाल का जो लोकसभा चुनाव हुआ उसमें पंचकुला विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी की जो कैंडिडेट थी बंतो कटारिया, वो लगभग 15,000 वोटों से आगे रही। और यहाँ पर जो बीजेपी के जो कांग्रेस के जो कैंडिडेट थे वरुण मुलाना, वो दूसरे स्थान पर रहे, उनसे पीछे रह गए। हालांकि वरुण मुलाना सांसद बने, अंबाला से चुनाव जीते, लेकिन पंचकुला विधानसभा में वरुण मुलाना पीछे रहे। अब जब 2024 के विधानसभा चुनाव की तैयारी है तो पिछले दिनों ये चर्चाएं थी कि क्या भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट वापस चौथी बार gianchand gupta होंगे या कैंडिडेट चेंज हो सकता है। gianchand gupta का राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ वाला, आरएसएस वाला प्रोफाइल बड़ा पुराना है। gianchand gupta भारतीय जनता पार्टी के कदावर नेता भी हैं, लेकिन इसके साथ एक बात जरूर आती है दोस्तों कि जो बीजेपी के अंदर एक बात चलती थी कि 75 प्लस वालों को चुनाव ना लड़ाया जाए, तो उस श्रेणी में आते हुए gianchand gupta के लिए खतरा है। लेकिन इसके बावजूद जो बीजेपी के जो इंटरनल सोर्सेज हैं वो बताते हैं कि एक बार gianchand gupta पर ही भारतीय जनता पार्टी फिर भी दाव खेल सकती है, क्योंकि जो 2024 का चुनाव है ये बेहद महत्वपूर्ण चुनाव है। 2019 का चुनाव भारतीय जनता पार्टी के पक्ष का चुनाव था पूरी तरह से, लेकिन 2019 के चुनाव में कांटे का मुकाबला होना है बीजेपी और कांग्रेस के बीच में।
जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी मानती है कि panchkula उनकी सीट है, वहां पर कोई दिक्कत नहीं होगी, तो दूसरी तरफ चंद्रमोहन बिश्नोई के दबदबे को भी panchkula में कम कर नहीं आंका जा सकता। panchkula के अंदर चंद्रमोहन बिश्नोई का भी पुराना दबदबा है। इस सब लिहाज से अगर देखें तो उस स्थिति में क्या भारतीय जनता पार्टी कैंडिडेट चेंज कर सकती है? क्योंकि कांग्रेस लगभग आप मान करके चलें कि लगभग लगभग चंद्रमोहन बिश्नोई तय है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी में जो टिकट मांगने वाले लोग हैं, उन टिकट मांगने वाले लोगों में gianchand gupta तो हैं ही हैं, दो बार के विधायक हैं। उसके बाद अगर नाम आता है तो यहाँ पर जो तरुण भंडारी हैं, जो जो मीडिया एडवाइज़र हैं मुख्यमंत्री के, उनका पब्लिसिटी मैनेजर है वो, उनका भी नाम तरुण भंडारी का भी चलता है, क्योंकि तरुण भंडारी काफ़ी सक्रिय रहे हैं किसी समय panchkula की राजनीति में और भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी उनका अच्छा असर है, पंजाबी समाज से आते हैं। अगला कैंडिडेट देखें तो फिर यहाँ पर रंजीता मेहता का नाम भी है। हरियाणा राज्य की जो वो बाल कल्याण परिषद की वो चेयरपर्सन रही हैं और रंजीता मेहता की भी तैयारी है चुनाव को लेकर के। तीसरा नाम अगर आप यहाँ यहाँ पर देखें अगर बीजेपी के लिए panchkula से, तो फिर कुलभूषण गोयल का नाम भी आप इसमें ले सकते हैं। कुलभूषण गोयल जो भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के मुकाबले चुनाव लड़े थे इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर 2014 में और दूसरे स्थान पर रहे थे। इस समय वो मेयर हैं और भारतीय जनता पार्टी में हैं। तो ये प्रमुख नाम है जो gianchand gupta को चुनौती भी देते हैं। लेकिन राजनीतिक सूत्र बताते हैं कि gianchand gupta का जो प्रोफाइल है, gianchand gupta का जो रुतबा है भारतीय जनता पार्टी में, उसके लिहाज से एक बार फिर से भी उनको टिकट मिल सकता है। अब अगर gianchand gupta के पास टिकट होता है भारतीय जनता पार्टी का और उनके मुकाबले कांग्रेस का टिकट चंद्रमोहन बिश्नोई के पास आता है, तो फिर panchkula का चुनाव बहुत कड़ा होगा। जो मैंने आपको बताया कि भारतीय जनता पार्टी की सोच है कि वो जो panchkula की सीट है वो उनके लिए सेफ है, तो दूसरी तरफ कांग्रेस के लिए भी चंद्रमोहन बिश्नोई के चेहरे के रूप में, अगर चंद्रमोहन बिश्नोई चेहरा होते हैं तो कांग्रेस के लिए भी panchkula सीट बहुत आसान है। यहाँ पर panchkula से चंद्रमोहन बिश्नोई पहले भी दो बार विधायक रहे हैं और इस स्थिति में चंद्रमोहन बिश्नोई पिछले दिनों से मेहनत भी कर रहे हैं। चौधरी भजनलाल का नाम उनके साथ जुड़ा हुआ है। इस स्थिति में वो कितनी बड़ी गंभीर चुनौती बनेंगे gianchand gupta के लिए, क्योंकि gianchand gupta लगातार दो बार से विधायक हैं और अब की बार फुल पावरफुल हैं, क्या विधानसभा के अध्यक्ष थे, दस साल की एंटी इनकम्बेंसी भी है। और अगर इसके साथ आप देखें तो फिर 2014 और 2019, 2014 में जहां उनका जीत का मार्जिन पैंतालीस हजार के आसपास रहा था, तो 2019 में जब उनके सामने चंद्रमोहन आ गए तो फिर उनका जीत का मार्जिन छः सात हजार के बीच में रुक गया। इस स्थिति में मैं आपको जो बता रहा था कि भले ही भारतीय जनता पार्टी का टिकट लेने में तो gianchand gupta कामयाब एक बार हो भी जाएं, लेकिन विधानसभा चुनाव की वैतरणी पार करना उनके लिए इतना आसान नहीं है जिस प्रकार वो पहले चुनाव जीत गए।
वैसे अगर आप हमारे panchkula से जुड़े हुए दर्शक हैं तो आप हमें बता सकते हैं कि पंचकुला विधानसभा चुनाव में मुकाबला कैसा होगा। क्या bjp से gian chand gupta और कांग्रेस से chander mohan bishnoi आ सकते हैं या इनके बीच में कोई और चेहरा भी हो सकता है? आपको क्या लगता है कि अगर ये दोनों कैंडिडेट हुए तो फिर इनमें से कौन भारी रहेगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।